This is the future. Evolution. This is the future.
दोस्तों, Xiaomi ने इंडिया में लॉन्च कर दिया है अपना Mi Outdoor Bluetooth Speaker। जैसा कि आप देख रहे हो, मेरे पास है ये पैकेट और इसके अंदर है Mi Outdoor Bluetooth Speaker। आज के वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे, देखेंगे कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं, क्या है इसकी खूबियां, क्या है इसकी कमियां, इन सब के बारे में आज के वीडियो में हम बात करेंगे। साथ ही साथ हम इस bluetooth speaker का Water Test करके भी देखेंगे। और अब आपके लिए एक गुड न्यूज दे देता हूं, मैं इस bluetooth speaker का गिव अवे करने वाला हूं। अगर आप गिव अवे में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, गिव अवे में हिस्सा लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। इस वीडियो में आपको कहीं पर भी वीडियो के अंदर आपको एक कोड फ्लैश करता हुआ दिखेगा। इस तरह का कोड आपको वीडियो में कहीं भी दिख सकता है और इस कोड को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। बस आपको इतना ही करना है। जैसे ही 100 कमेंट कंप्लीट हो जाएंगे, मैं इस bluetooth speaker का गिव अवे कर दूंगा कमेंट पिकर की हेल्प से। दोस्तों, अगर आप इस bluetooth speaker को परचेज करना चाहते हैं तो इसका Buy Link मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाकर आप इसे खरीद सकते हैं। मी की ऑफिशियल वेबसाइट से आप इसे परचेज कर सकते हैं। इसकी MRP है 1999 रुपीज, लेकिन मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर इस समय 30% का डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा, यानी ये आपको केवल 1399 रुपीज में मिल जाएगा। तो सबसे पहले कर लेते हैं इसे ओपन और देखते हैं कैसा है Mi Outdoor Bluetooth Speaker। दोस्तों, इस bluetooth speaker को मैंने पहले ही ओपन कर लिया है और मैं लगभग 20 दिन से इसको यूज कर रहा हूं, लेकिन फिर भी मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो भी दिखा देता हूं।
तो इसे हमने कर लिया है ओपन। आप देख सकते हो ये है Mi Outdoor Bluetooth Speaker. इसके साथ हमें एक यूजर मैनुअल मिल जाता है, साथ ही साथ इसके साथ हमें एक चार्जिंग केबल भी मिल जाती है जो कि एक माइक्रो USB charging cable है। इसे हम साइड में रख देते हैं। तो आप देख सकते हो ये है Mi Outdoor Bluetooth Speaker. ऊपर आपको फैब्रिक देखने को मिल जाता है, यहाँ पर फैब्रिक दिया गया है और बैक साइड में आपको रबड़ का मटेरियल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप मी का लोगो भी देख सकते हैं। स्पीकर के सबसे ऊपर आप यहाँ देख सकते हो इसको हैंग करने के लिए, होल्ड करने के लिए एक स्ट्रैप दी गई है जो कि स्ट्रेचेबल है। इसकी हेल्प से आप इसे कहीं बाइक वगैरह पर भी अगर इसको हैंग करना हो तो वहां इजीली कर सकते हैं, इजीली कैरी कर सकते हैं आप इसको। यहाँ पर भी हमें मी का लोगो मिल जाता है, यहाँ पर मी का लोगो दिया गया है। स्पीकर के अगर हम इस साइड बात करें तो यहाँ पर आपको एक ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, बीच में आपको LED indicator मिल जाता है, साथ ही साथ यहाँ पर प्ले पॉज का बटन दिया गया है। और स्पीकर के जस्ट इस साइड आप देखोगे तो यहाँ पर वॉल्यूम प्लस वॉल्यूम माइनस का बटन दिया गया है और बीच में आपको माइक्रोफोन मिल जाता है, यानी इसका माइक यहाँ पर दे रखा है। अगर हम स्पीकर के बिल्कुल नीचे बात करें, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें एक फ्लैप दिया गया है। जैसे ही हम इस फ्लैप को हटाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो माइक्रो USB port दिया गया है चार्जिंग के लिए और साथ ही साथ हमें 3.5 mm का ऑक्सिलरी पोर्ट भी यहाँ मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। यहाँ पर जो इसका ड्राइवर है, इसका डायमीटर है 4 सेंटीमीटर। इसके वेट की बात करें, वेट है 210 ग्राम, रेटेड इंपीडेंस है 4 ओम। अगर इसकी कनेक्टिविटी की बात करें तो ये ब्लूटूथ 5.0 को सपोर्ट करता है, यानी हमें सबसे लेटेस्ट वर्जन ब्लूटूथ 5.0 यहाँ पर मिल जाता है। इसकी अगर रेंज की बात करें तो 10 मीटर्स तक ये प्रॉपरली काम करता है। इसकी बैटरी की बात करें तो बैटरी हमें यहाँ मिलती है 2000 mAh की बैटरी है, जो कि हमें 80% वॉल्यूम पर लगभग 20 आवर्स का प्लेबैक टाइम दे देती है। और इसकी जो चार्जिंग वोल्टेज है वो है 5 वोल्ट 1 एम्पियर, यानी आप इसको किसी भी पावर बैंक या फिर मोबाइल के किसी भी एडेप्टर से इजीली चार्ज कर सकते हो। और इसका आउटपुट है 5 वोल्ट, 5 वोल्ट का स्पीकर है ये। और ये bluetooth speaker पूरी तरह से वाटर रेजिस्टेंट है, यानी IPX5 rated है। ये स्पीकर वॉइस असिस्टेंट को भी सपोर्ट करता है। इसे आप सीरी को भी यूज कर सकते हैं, गूगल असिस्टेंट को भी आप इसके साथ यूज कर सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कैसे हम इस स्पीकर को यूज कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हो ऑन ऑफ का बटन, इस बटन को आपको 2 सेकेंड तक प्रेस करके रखना है और उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर LED blink करने लगेगी। ये LED blink कर रही है, इसका मतलब यह है कि आपकी ये जो bluetooth speaker है ये आपके मोबाइल के साथ पेयर्ड होने के लिए तैयार है। अब आपको अपने मोबाइल फोन पर जाना है, ब्लूटूथ ऑन करना है और वहां पर सर्च करना है। जब आप सर्च करेंगे तो वहां पर आपको इस तरह से Mi Outdoor Bluetooth Speaker लिखा हुआ मिल जाएगा।
और उसे आपको क्लिक कर देना है। बहुत ही ईजिली ये कनेक्ट हो जाएगा। अगर कॉल अटेंड करनी हो तो ये प्ले पॉज का बटन आप प्रेस कर देंगे, कॉल अटेंड हो जाएगी। अगर आपको कॉल डिस्कनेक्ट करनी है तो प्ले पॉज के बटन को आपको होल्ड करके रखना है कुछ सेकंड, आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। और यहाँ पर आपको वॉल्यूम प्लस वॉल्यूम माइनस के बटन दिए गए हैं। अगर आपको वॉल्यूम इंक्रीज करना है तो वॉल्यूम के बटन को प्रेस करेंगे, प्लस के बटन को प्रेस करेंगे, और वॉल्यूम को कम करना है तो वॉल्यूम माइनस के बटन को प्रेस करेंगे। अगर आपको म्यूजिक की ट्रैक चेंज करनी है नेक्स्ट ट्रैक के लिए आपको वॉल्यूम प्लस का बटन कुछ सेकंड तक होल्ड करके रखना है तो ट्रैक चेंज हो जाएगी। अगर आपको प्रीवियस ट्रैक प्ले करनी है तो उसके लिए भी माइनस के बटन को होल्ड करके रखेंगे तो ट्रैक चेंज हो जाएगी। अब हम देखते हैं इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, कुछ म्यूजिक प्ले करके देख लेते हैं।
This is the future. Evolution.
तो इसकी आवाज आपने सुन ली होगी, बहुत ही बेहतरीन साउंड क्वालिटी है इसकी और इसका बेस भी बहुत ही दमदार है, बहुत ही जबरदस्त बेस हमें यहाँ पर मिल जाता है। कॉम्पैक्ट सा स्पीकर है लेकिन आवाज काफी दमदार है। तो अब हम इसकी सबसे बड़ी परीक्षा लेने वाले हैं और वो है Water Test. पानी के अंदर डाल के देखेंगे इसको कि ये वाटर रेजिस्टेंट है या नहीं है। तो दोस्तों Xiaomi का ये Mi Outdoor Bluetooth speaker water test में भी पूरी तरह से पास हो गया है। तो सब कुछ इसका बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप इसे परचेज करना चाहो तो परचेज कर सकते हो मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर, वहां पर आपको ये केवल 1399 रुपीज में मिल जाएगा। और अब बात करते हैं इसकी कमियों की, यानी मुझे इसके अंदर क्या कमियां लगी वो मैं आपको बता देता हूं। छोटी छोटी कमियां हैं। पहली सबसे बड़ी कमी यह है कि इसके साथ हमें कोई ऑक्सिलरी केबल नहीं दी गई है। ऑक्सिलरी केबल इसके साथ देनी चाहिए थी।
दूसरी कमी यह है कि इसके जो कंट्रोल्स हैं तीनों ही साइड में कंट्रोल्स दे रखे हैं, इनको हम एक साइड में कर सकते थे। जैसे कुछ कंट्रोल्स यहाँ दिए गए हैं, कुछ यहाँ दिए गए हैं और नीचे हमें पोर्ट दिए गए हैं, तो इन्हें हम एक साइड में भी कर सकते थे, जिससे कि इसे रखने में आसानी हो जाती। क्योंकि अगर हम इसे ऑक्सिलरी पोर्ट से कनेक्ट करते हैं तब इसको रखने में दिक्कत होती है, आप इसको इस तरह से नहीं रख पाएंगे, आपको ऐसे ही रखना पड़ेगा, इस तरह से रखना पड़ेगा। तो ये भी एक छोटी सी ही कमी है, कोई बहुत बड़ा इशू यहाँ पर नहीं है। इसके अलावा जब हम इसे मैक्सिमम वॉल्यूम पर अगर हम म्यूजिक प्ले कर रहे होते हैं तो इसकी आवाज़ थोड़ी सी फटती है, यानी साउंड फटने लगती है फुल वॉल्यूम पर, थोड़ी सी, मतलब ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी फटने लगती है। इसके अलावा इसके अंदर और कोई भी कमी नहीं है। तो दोस्तों Xiaomi का ये Mi Outdoor Bluetooth Speaker आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।